सभी को हेलो। सभी मनुष्य बातचीत करने के ज़रिए अपनी भावनाओं को प्रकट करते हैं। क्या फूल भी बातचीत करके अपनी भावनाओं को ज़ाहिर करते हैं? हाँ, क्यों नहीं? आइए हम इस कविता में इस बारे में जानते हैं। इस कविता के कवि हैं भारत भूषण अग्रवाल। इनका जन्म 3 अगस्त सन 1919 में हुआ था और इनकी मृत्यु 23 जून सन 1975 में हुई। उनका जन्म उत्तर प्रदेश के मथुरा शहर में हुआ था। इनका सांकेतिक नाम यह है। वे हिंदी साहित्य के एक प्रतिष्ठित कवि और लेखक थे। इस कविता में कवि ने वसंत ऋतु के आगमन में प्रकृति की सुंदरता के बारे में वर्णन किया है। इस मौसम में नए नए पेड़ पौधे खिलते हैं, जो आकर्षक लगते हैं। वातावरण में चारों ओर फूलों की खुशबू फैल जाती है, जिससे हमें ताजगी महसूस होती है। इस ऋतु में सब कुछ बहुत ही खूबसूरत लगता है। इस कविता में कवि यह रेखांकित करते हैं कि सौंदर्य रचना में नहीं, रचना प्रक्रिया में है। वसंत ऋतु की जो खूबसूरती है, वो इन लहलहाते रंग बिरंगे फूलों से है, जिनकी वजह से लोग इस ऋतु का आनंद ले पाते हैं। जैसे ये जो सड़कें बड़ी बड़ी अटालिकाएँ, इमारतें, पुल, इन सभी का निर्माण होने के बाद समाज में उन लोगों की प्रशंसा होती है जिसने ये बनवाया है। परंतु वास्तव में इसका निर्माण किसने किया है? वो आम व्यक्तियों ने, वो मेहनतकश तबके ने, जिन्होंने दिन रात मेहनत करके उसका निर्माण किया है। तो ऐसे लोगों की सराहना होनी चाहिए।
कवि कहते हैं कि ये सभी बड़ी बड़ी सड़कें और इमारतों का निर्माण किनकी मेहनत की वजह से होता है? यह श्रमिकों की मेहनत से होता है और उनको सम्मान मिलना चाहिए। उसी प्रकार वसंत ऋतु का जो सौंदर्य है, वो फूलों की मेहनत की वजह से है और उनकी मेहनत का भी सम्मान होना चाहिए। कहने का तात्पर्य है कि यदि हमारे देश में श्रमिकों का सम्मान होगा, तभी हम एक नई संस्कृति का निर्माण कर सकेंगे। वसंत ऋतु में कवि क्यारी में लगे हुए फूलों को देखकर प्रसन्न हो गए। प्रकृति फूलों से भरी हुई थी और उन फूलों की खुशबू चारों ओर वातावरण में फैल चुकी थी, जिससे उन्हें ताजगी और प्रसन्नता का अनुभव हो रहा फूलों के रंग भिन्न भिन्न प्रकार के थे, जैसे लाल, गुलाबी, पीला। यह देख कवि कहते हैं कि वसंत ऋतु आप धन्य हो। वहीं एक छोटा सा फूल कवि से कहता है, आपने कहा, धन्य है वसंत ऋतु, वो तो ठीक है, परंतु उसकी धन्यता उसकी कमाई नहीं, वह हमने रची है। ये सौंदर्य वसंत ने नहीं रचा, ये सौंदर्य हमने रचा है। हमने इसके लिए बहुत परिश्रम किया है। वह फूल कवि को संबोधित करने लगा कि ये सौंदर्य वसंत ने नहीं, मैंने और मेरे साथियों ने रचा है। इस सौंदर्य की रचना करने के लिए हमने धूप, जाड़ और बरसात का मुकाबला किया है और विषम परिस्थितियों को सहा है। हमने कड़कती हुई धूप और तेज बारिश को सहन किया है और यह रचना करने में हमारी बहुत मेहनत लगी है। तब जाकर इस प्रकृति में चारों ओर सुंदरता फैली हुई है। फूल कवि से कहता है कि आप वसंत के सौंदर्य की प्रशंसा तो करने लगे, परंतु क्या आप एक पल भी यह देख पाए कि किसकी वजह से यह रचना हुई है? हमने पृथ्वी की चट्टानी शक्ति से मुकाबला किया है, यह कोई मामूली बात नहीं है। फिर धीरे धीरे सभी चीज़ों को सहते हुए हम धरती की शक्ति से लड़कर उससे बाहर निकले हैं और आज करोड़ों फूल प्रकृति में सुंदरता बिखेर रहे हैं। यह कोई आसान काम नहीं है। इसमें हमारी बहुत मेहनत लगी हुई है और हमारी सुंदरता से ही वसंत ऋतु खूबसूरत लगती है और लोग इस ऋतु का आनंद उठा पाते हैं। हमारी सुगंध से उनको ताजगी मिलती है। इसीलिए वसंत ऋतु के सौंदर्य को बढ़ाने में हमारा बहुत योगदान है।
यदि आप प्रकृति के इस सौंदर्य के बारे में जानते और समझते तो आप भी एक नए सौंदर्य का निर्माण कर सकते थे। इस कविता से कवि यह संदेश पहुंचाना चाहते हैं कि निर्माण कार्य में श्रमिकों का बहुत बड़ा योगदान होता है। यदि लोग यह समझ जाएँ तो एक नई दुनिया का निर्माण हो सकता है। कवि कहते हैं कि समाज और देश के सभी लोगों में इस बात की समझ होनी चाहिए कि नगरों की ये जो चमक है, आकर्षक इमारतें, सड़कें, पुल, इन सभी का निर्माण करने में श्रमिकों की बहुत मेहनत लगी है और अत्यधिक परिश्रम करने के बाद ही उसका सुंदर निर्माण हो पाया है। और इसके लिए जिन लोगों ने मेहनत नहीं की है, उन्हें सराहना नहीं मिलनी चाहिए, बल्कि वो मजदूर जिन्होंने इसका निर्माण किया है, वह सम्मान के असली हकदार हैं। यदि देश के लोग यह समझ जाएँ तो लोगों की सोच में बदलाव आएगा और श्रमिकों को सम्मान मिलेगा। यदि हम मेहनतकश व्यक्तियों का सम्मान नहीं करेंगे और उनकी सराहना यदि हम नहीं करेंगे तो हमारे देश का विकास नहीं हो पाएगा। इसका मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। हम देखते हैं कि समाज के लोगों में एक दूसरे के प्रति भेदभाव की भावनाएँ हैं। जाति और धर्म में तुलना की जाती है और इसी विषय पर लोगों में बहस छिड़ जाती है। यदि समाज के लोगों की ऐसी ही सोच रही तो क्या देश का विकास हो सकेगा? नहीं। देश के विकास के लिए यह ज़रूरी है कि लोग आपस में एकता और समानता बनाए रखें और सभी एक दूसरे का सम्मान करें, तभी हमारे देश का बेहतर विकास हो पाएगा। इस कविता के माध्यम से कवि जो संकेत पहुंचाना चाहते हैं वह मैं आपको बताता हूँ। वे कहते हैं कि इस दुनिया में जो लोग बहुत ही कम मेहनत करते हैं उन्हें गौरवान्वित किया जाता है, पुरस्कार दिया जाता है, सम्मानित किया जाता है। और एक तरफ मेहनतकश व्यक्ति होते हैं जो कठिन परिश्रम करते हैं, पर उन्हें इसके बावजूद भी सम्मानित नहीं किया जाता, उन्हें किसी भी प्रकार का पुरस्कार नहीं दिया जाता। यह केवल एक ही मजदूर व्यक्ति की कहानी नहीं है, पूरे भारत में ऐसे करोड़ों लोग हैं। जैसे।
जैसे दफ्तरों में कर्मचारियों के मालिक होते हैं और वह सभी कर्मचारियों को कार्य करने का आदेश देते हैं और सभी कर्मचारी पूरी मेहनत से अपना कार्य खत्म करते हैं और फिर वे अपने मालिक को जाकर जमा करते हैं। किसी जगहों पर ऐसा होता है कि उन कर्मचारियों को उनके कार्य के लिए सराहना नहीं मिलती। मालिक सारा गौरव खुद ही हासिल कर लेते हैं। और आजकल हम देखते हैं कि संसार में लोग अपने मतलब के लिए जीते हैं। पहले के समय में लोगों में एकता थी, सभी एक दूसरे का साथ देते थे, पर आज वह सब खत्म हो चुका है। आज लोगों के मन में एक दूसरे के प्रति संवेदनाएँ नहीं हैं। आजकल लोग मासूम लोगों को शिकार बनाकर उनसे अपना काम निकलवाना जानते हैं और उनकी सारी मेहनत अपने नाम कर लेते हैं। यानी ऐसे लोगों की मेहनत का कोई मूल्य ही नहीं बचा है। वैसे ही ऐसे बहुत से सम्मेलन और कार्यक्रम होते हैं जिसमें कई लोग स्वैच्छिक रूप से कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए पूरी मेहनत लगा देते हैं, परंतु कार्यक्रम की सफलता के लिए कुछ बड़े लोगों को ही प्रशंसा मिलती है और जिन लोगों ने मेहनत की है उन्हें सराहा भी नहीं जाता। यानी आज लोगों में मनुष्यता खत्म हो गई है। सभी लोगों को समान रूप से उनकी मेहनत के लिए सम्मानित किया जाना चाहिए। सभी को समान रूप से प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। इससे समाज के लोगों में एकता बनी रहेगी। यदि कोई प्रतियोगिता में अगर दस लोगों ने भाग लिया है तो उनमें से क्या केवल पाँच लोगों को ही महत्व दिया जाएगा? नहीं, उसमें सभी को बराबर रूप से मौका दिया जाएगा। इसी प्रकार सभी चीज़ों में बराबरी होनी चाहिए, जिससे हमारे देश का बेहतर विकास हो पाएगा। इस Phool ke Bol कविता के माध्यम से कवि ने यह बताना चाहा है कि सौंदर्य वस्तु में नहीं, वस्तु प्रक्रिया में निवास करता है। जिस प्रकार वसंत ऋतु की ताजगी और खूबसूरती उन फूलों की मेहनत की वजह से है, इसलिए उनकी प्रशंसा होनी चाहिए। उसी प्रकार वो मजदूर व्यक्ति जो बड़ी-बड़ी सड़कें और इमारतों का निर्माण करने का कार्य करते हैं, जिनकी वजह से शहरों में चमक आती है, उन श्रमिकों की मेहनत का सम्मान होना चाहिए, क्योंकि शहरों की यह सुंदरता उन्हीं की वजह से है।